तुम्हें क्या लगता है ये भेड़िए ने मुझे ही क्यों काटा है? लोगों को ऊंचा सुनाई देता है ना, मुझे नीचा सुनाई दे रहा है।
हस्की क्या छुपा रहे तुमसे?
कुछ हुआ नहीं है मुझे।
हुआ है, हुआ है, हुआ है।
मैं कह रहा हूं ना, नहीं हुआ कुछ।
गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करेंगे Amar Kaushik के डायरेक्शन में बनी Varun Dhawan and Kriti Sanon starrer film Bhediya के box office collection day one and budget के बारे में। दोस्तों बात करें फिल्म भेड़िया के box office collection day one की, तो फिल्म भेड़िया ने box office collection day one के अंदर सेवन पॉइंट टू फाइव करोड़ का नेट एस्टिमेट कलेक्शन किया है। वहीं दोस्तों फिल्म की बात करें तो Varun Dhawan और कृति सेनन की फिल्म भेड़िया को finally twenty fifth of November twenty twenty two को सिनेमा घरों में रिलीज कर दिया गया है। फिल्म का ट्रेलर को काफी जबरदस्त रेस्पॉन्स देखने को मिला था। तो फिल्म को ऑडियंस के द्वारा मिला जुला रेस्पॉन्स देखने को मिल रहा है। कोई इस फिल्म को काफी शानदार बता रहा है तो कोई इस फिल्म को बोरिंग बता रहा है। फिल्म भेड़िया के बजट की बात करें तो फिल्म भेड़िया को ओवरऑल पचासी करोड़ के बजट में तैयार किया गया है, एडवर्टाइजिंग कॉस्ट और सैलरीज को मिलाकर। वहीं दोस्तों फिल्म भेड़िया के स्क्रीन की बात कर ले तो फिल्म भेड़िया को approx two thousand five hundred pan India screen पर रिलीज किया गया है। दोस्तों फिल्म की कहानी की बात करें तो दिल्ली में रहने वाला भास्कर यानी Varun Dhawan सड़क बनाने के प्रोजेक्ट के सिलसिले में अरुणाचल प्रदेश आता है। वो वहां के जंगलों के बीच से एक रास्ता निकालना चाहता है, लेकिन जल्दी उसे ये एहसास हो जाता है कि जिस काम को वो इतना आसानी से सोच रहा है वो उतना है नहीं। उसके लिए जंगल प्रोजेक्ट का एक हिस्सा हो सकता है, लेकिन वहां रहने वाले लोगों के लिए और जानवरों के लिए वह जंगल एक जिंदगी है। भास्कर पैसों के पीछे अपनी रेस में लगा ही होता है कि एक रात जंगल में गुजरते हुए उसे एक भेड़िया काट लेता है। किसी तरह भास्कर की जान बच जाती है, लेकिन इस घटना के बाद उसमें एक भेड़िया की शक्ति आ जाती है। वो एक इच्छाधारी भेड़िया बन जाता है। अपने भाई जनार्दन यानी Abhishek Banerjee और दोस्त के साथ वो इस मुसीबत से बाहर निकलने का रास्ता तलाश करने की कोशिश करता है। इसी दौरान उसकी मुलाकात डॉक्टर अनिका यानी कृति सेनन और पांडा यानी Deepak Dobriyal से होती है। पांडा से भास्कर को पता चलता है कि जंगल में एक विषाणु रहता है जो उन लोगों का शिकार करता है जो जंगल को हानि पहुंचाने की कोशिश करता है। क्या भास्कर वापस आम इंसान में तब्दील हो पाएगा? क्या जंगल के महत्व को समझ पाएगा? क्या विषाणु के पीछे की कहानी सामने आ पाएगी? इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द ये फिल्म घूमी है। ये सब का पता लगाने के लिए आप सभी को फिल्म देखनी होगी। वहीं दोस्तों Varun Dhawan इस फिल्म में प्रभावी लगे हैं। इस फिल्म के लिए उन्होंने अपनी बॉडी पर जो मेहनत की थी वो बड़े पर्दे पर साफ दिखती है। यहाँ इसका श्रेय निर्देशक और लेखक को भी जाता है। कहना गलत नहीं होगा कि भास्कर यानी Varun Dhawan की निभाए अब तक के किरदार में से सबसे अलग है। वरुण इसे यादगार बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है।
सिर्फ वरुण ही नहीं बल्कि फिल्म में अहम किरदार निभा रहे हैं Abhishek Banerjee और Paalin Kabak को भी बड़े पर्दे पर देखना बहुत दिलचस्प लग रहा है। अभिषेक की कॉमिक टाइमिंग गजब की है। डॉक्टर अनिका के रूप में कृति सेनन की सीमित लेकिन अति महत्वपूर्ण भूमिका है। उन्होंने अपने किरदार के साथ पूरा न्याय किया है। Deepak Dobriyal ने अच्छा काम किया है, लेकिन उनके किरदार को थोड़ा और निखारा जा सकता था। बहरहाल ये फिल्म आपको समय समय पर हंसाती है और थ्री डी में डराती है। खास बात यह है कि कॉमेडी और थ्रिल के बीच निर्देशक ने कई अहम मुद्दों को छूने की कोशिश भी की है। फिल्म में एक किरदार कहता है, किसी की हिंदी यदि कमजोर होना तो वो कम इंडियन नहीं हो जाता। फिल्म के संवाद बेहद प्रभावी है। यह बताती है कि कहीं ना कहीं हम सबके अंदर एक भेड़िया छिपा है, लेकिन हम इसे किस तरह से निकालना चाहते हैं ये हमारे ऊपर है। चलिए दोस्तों बात करते हैं Ajay Devgn star film Drishyam two के box office collection day eight के बारे में। दोस्तों बात करें फिल्म दृश्यम टू के सेकंड फ्राइडे कलेक्शन यानी डे एट की, तो फिल्म का box office collection day eight के अंदर भी बेहतरीन कमाई का सिलसिला जारी रहा। बात करें फिल्म के box office collection day eight की, तो फिल्म का box office collection day eight के अंदर seven point five zero crore का नेट एस्टिमेट कलेक्शन रहा है। इसी के साथ फिल्म दृश्यम टू का अभी तक टोटल बॉक्स ऑफिस का कलेक्शन एक सौ बारह पॉइंट दो दो करोड़ का नेट प्रोड्यूसर फिगर कलेक्शन हो चुका है। वहीं दोस्तों फिल्म दृश्यम टू के टोटल वर्ल्ड से वर्ल्ड वाइड कलेक्शंस की बात कर ले तो फिल्म दृश्यम टू का टोटल वर्ल्ड से world wide collection approx एक सौ साठ करोड़ का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है। दोस्तों फिल्म की बात करें तो अजय देवगन की फिल्म दृश्यम टू ने महज सात दिनों के अंदर ही सौ करोड़ के आंकड़े को पार कर लिया है। वहीं वर्ल्ड वाइड में तो फिल्म का एक सौ पचास करोड़ का आंकड़ा पार हो चुका है। वहीं दोस्तों फिल्म दृश्यम टू इस साल ट्वेंटी ट्वेंटी टू में बॉक्स ऑफिस पर सेंचुरी मारने वाली पांचवी हिंदी फिल्म बनी है। वहीं फिल्म दृश्यम टू अजय देवगन के कैरियर की सौ करोड़ में शामिल होने वाली तेरहवीं फिल्म बन गई है। अब देखना ये होगा कि क्या फिल्म दृश्यम टू ट्वेंटी ट्वेंटी टू में हिंदी बेल्ट में सबसे ज्यादा कमाई कर पाएगी या नहीं। इसका जवाब भी बहुत जल्द देखने को मिलने वाला है। आप सभी को बता दूं कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू में हिंदी में सबसे ज्यादा कमाने वाली फिल्म भूल भुलैया टू है। इसका life time collection एक सौ पचासी पॉइंट नौ दो करोड़ का रहा था। दोस्तों फिल्म दृश्यम टू की बात कर ले तो फिल्म दृश्यम टू पूरी तरह से सस्पेंस से भरपूर है। फिल्म आपको आखिर तक देखने पर मजबूर करेगी। फिल्म दृश्यम टू के बजट की बात कर ले तो फिल्म को नब्बे करोड़ के बजट में तैयार किया गया था, जो कि फिल्म अपने बजट के मुकाबले आसानी से बॉक्स ऑफिस पर पार कर गई है। फिल्म दृश्यम टू आपने नहीं देखी तो अपने नजदीकी थिएटर्स में जाके इस फिल्म का लुत्फ जरूर उठाएं। चलिए दोस्तों बात करते हैं ऋषभ शेट्टी ब्लॉकबस्टर फिल्म कांतारा के box office collection day fifty seven के बारे में। दोस्तों बात करें फिल्म कांतारा के box office collection day fifty seven की, तो फिल्म कांतारा का box office collection day सत्तावन के अंदर ज़ीरो पॉइंट पाँच ज़ीरो करोड़ का नेट कलेक्शंस रहा है इन इंडिया ऑल लैंग्वेजेस से। इसी के साथ फिल्म कांतारा का अभी तक टोटल डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन तीन सौ सात पॉइंट छह एक करोड़ का ग्रॉस नेट एस्टिमेट कलेक्शन हो चुका है। वहीं दोस्तों फिल्म कांतारा के टोटल वर्ल्ड से वर्ल्ड वाइड कलेक्शंस की बात कर ले तो फिल्म कांतारा का अभी तक टोटल वर्ल्ड से world wide collection approx चार सौ छह करोड़ की कमाई हो चुकी है। दोस्तों फिल्म कांतारा की बात करें तो फिल्म कांतारा को सोलह करोड़ के बजट में तैयार किया गया था। वहीं दोस्तों फिल्म कांतारा को थर्टीथ ऑफ सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू को इसके ओरिजिनल लैंग्वेज में सिनेमा घरों में रिलीज किया गया था। फिल्म को काफी पॉजिटिव इंटेंट मिलने के चलते फिल्म को फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी two को हिंदी में डब कर रिलीज किया गया था। फिल्म कांतारा कमाई करने के मामले में ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हिट हुई है। फिल्म कांतारा अगर आपने मिस की है तो अपने नज़दीकी थिएटर्स में जाके इस फिल्म का लुत्फ जरूर उठाएं। तो दोस्तों ये था लेखा जोखा हाल फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस का। पोस्ट पसंद आए तो लाइक करिएगा, लाइक कर एक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बॉलीवुड के गलियारों से लेटेस्ट खबर के लिए जुड़े रहिए मेरे इस entertainment news के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।